Hello friends, welcome back once again on Awaken Brains. दोस्तों, आप सबका एक बारी फिर से Awaken Brains यूट्यूब चैनल पर मैं welcome करता हूं, स्वागत करता हूं आज की इस नई वीडियो में एक और अहम डिस्कशन के साथ। जी हां दोस्तों, यहां पे अपडेट थोड़ा पुराना है, यानी ज़्यादा पुराना भी नहीं है, परसों का अपडेट है। आज मैं आपके साथ इन डिटेल यहाँ पे शेयर करने वाला हूँ Jammu and Kashmir service selection board ने जो forester का और सोशल फॉरेस्ट्री वर्कर का जो सिलेबस जो है वो लॉन्च किया है, पब्लिश किया है अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे, उसी के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं, इन डिटेल डिस्कस करेंगे। यहाँ पे JKSSB ने इतना लेट क्यों कर दिया ये सिलेबस पब्लिश करने में, और भी बाकी सारी बातें होंगी सिलेबस के डिस्कशन के साथ साथ। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, इसी तरह के latest videos, latest educational information, updates को पाने के लिए इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। सब्सक्राइब का बटन प्रेस करना ना भूलें, बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर लें, और साथ ही साथ इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगे इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा। और भी एक बात और बताना चाहूँगा कि forester के रिगार्डिंग, सोशल फॉरेस्ट्री वर्कर के रिगार्डिंग बहुत सारे वीडियोज़ मैंने यहाँ पे अपनी वीडियो सेक्शन में डाले हुए हैं, आप उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। तो चलो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं फिर से JKSSB ने जो ये सिलेबस जो है पब्लिश किया अपनी ऑफिशियल वेबसाइट jkssb.nic.in पे, ऑफिशियल वेबसाइट एक नोटिस की फॉर्म में लॉन्च किया गया है, पब्लिश किया गया है JKSSB की तरफ से। यहाँ पे आप देख सकते हैं, the Jammu and Kashmir service selection board has advertised division cadre की पोस्ट, जिसका नाम forester है। पोस्ट का नाम forest ecology and environment department के अंदर ये पोस्ट जो है वो पब्लिश की गई है। और एडवर्टीज़मेंट जो है आप सब जानते हैं ज़ीरो फोर ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी टू। यहाँ पे मैं दोनों एडवर्टीज़मेंट में दिखाऊंगा। सोशल फॉरेस्ट्री वर्कर जो पोस्ट है ये भी सेम डिपार्टमेंट की ही पोस्ट है और इसको एडवर्टाइज़ किया गया था zero three of twenty twenty one and zero four of twenty twenty two. तो यहाँ पे मैं दोनों पोस्टों के जो है वो बताऊंगा कि कितनी कितनी वैकेंसीज़ भी हैं आगे बढ़ने से पहले। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो अकॉर्डिंगली इन दोनों पोस्टों के, यानी कि forester और सोशल फॉरेस्ट्री वर्कर, दोनों पोस्टों का एनेक्सचर ए और एनेक्सचर बी के तहत जो है अब सिलेबस जो है वो पब्लिश किया गया है JKSSB के द्वारा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, this is for the purpose of intimation to the concern candidates only. और यहाँ पे आप देख सकते हैं तीस दस दो हज़ार तेईस का ये अपडेट है। तो यहाँ पे मैं आज आपके साथ इन डिटेल डिस्कस करने वाला हूँ, तो बने रहिएगा इस वीडियो के साथ। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ वो एडवर्टीज़मेंट्स जिनमें ये दोनों पोस्टें जो है वो आई थी, यानी कि पब्लिश की गई थी ज़ीरो फोर ऑफ ट्वेंटी ट्वेंटी टू और zero three of twenty twenty one.
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पोस्ट का नाम जो है सबसे पहले आप देख सकते हैं फॉरेस्ट इकोलॉजी एंड एनवायरनमेंट में, और सब जो जहाँ पे आपकी ज्वाइनिंग होगी वो डिपार्टमेंट भी है। और यहाँ पे लेवल पाँच की पोस्ट है और फॉरेस्टर पोस्ट का नाम है डिवीज़न कश्मीर के अंदर 158। मैं टोटल बता रहा हूँ, ओपन और कैटेगरीज को मिलाकर 158 वैकेंसीज़ हैं और ये क्वालिफिकेशन मेंशन की गई थी और सिलेक्शन का प्रोसेस या क्राइटेरिया बताया गया था। और इसी तरह से सेम पोस्ट जम्मू डिवीज़न के अंदर टोटल जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं 92, यानी कि कश्मीर डिवीज़न के अंदर 158 है, 92 जो है जम्मू डिवीज़न के अंदर है। डरने वाली बात नहीं है, आप जो है दोनों के लिए अप्लाई भी कर चुके होंगे और आपका मेरिट जहाँ पे भी आएगा वहाँ आप जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो 158 प्लस 92 आप खुद भी कर सकते हैं, इतनी वैकेंसीज़ हैं फॉरेस्टर की। और उसके बाद जो दूसरी पोस्ट का सिलेबस है zero three F twenty twenty one, इसमें यहाँ पे आप जम्मू डिवीज़न में सोशल फॉरेस्ट्री वर्कर लेवल टू की पोस्ट है, यहाँ पे आपको दिखा दूँ। और जम्मू डिवीज़न के अंदर ये ग्यारह पोस्टें हैं और कश्मीर डिवीज़न के अंदर दस पोस्टें हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, एकेडमिक्स मैट्रिक पास होना चाहिए, यानी टेंथ पास होना चाहिए। उसके बाद फिजिकल स्टैंडर्ड का टेस्ट एज it is जैसा फॉरेस्टर में रखा गया है। फिर सिलेक्शन क्राइटेरिया भी यहाँ पे आपको दिखाया गया है। अब हम चलते हैं सिलेबस की ओर। इन दोनों पोस्टों के बारे में आपको मैंने जनरल इन्फॉर्मेशन दे दी कि कितनी कितनी वैकेंसीज यहाँ पे forester division Kashmir, forester division Jammu और social forestry worker division Jammu, social forestry worker division Kashmir की पोस्टें यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको किस तरह से तैयारी करनी, कंपटीशन कैसा होगा। तो अब हम चलते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं एनेक्सचर ए फॉरेस्टर का syllabus. The syllabus for the written test objective type जो होगा पोस्ट ऑफ फॉरेस्टर। यहाँ पे एक बात और बता दूं मैं कि फॉरेस्टर का सिलेबस एडवर्टाइज करने में या पब्लिश करने में JKSSB को इतना इतनी देर क्यों लगी, because यहाँ पे ये कोर्ट केस चल रहा था जो स्पेशलाइज्ड जो बीएससी फॉरेस्ट्री या बीएससी एग्रीकल्चर या इस तरह की जो पोस्टें हैं साइंस बैकग्राउंड से हैं, उन कैंडिडेट्स ने केस किया था, ये अदालत में लेकर गए थे। उसके चलते ये काफ़ी देर हो गई JKSSB को फॉरेस्टर का सिलेबस जो है एक्चुअल में दोबारा से पब्लिश करने के लिए, क्योंकि जो JKSSB ने पहले भी फॉरेस्टर का सिलेबस जो लाया था उसके अकॉर्डिंगली उस पर कुछ रिट पिटिशंस हुई और फाइनली आज जाके JKSSB ने उसको सॉर्ट आउट कर दिया होगा, we hope so. That's why आज आपके सामने फॉरेस्टर का सिलेबस और सोशल फॉरेस्ट्री वर्कर का सिलेबस जो है वो पब्लिश किया गया है JKSSB की ऑफिशियल वेबसाइट पे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जाम के रिलेटेड दोनों एनेक्सचर है। एनेक्सचर ए को मैं डिस्कस कर रहा हूँ। Syllabus for written test objective type for the post of forester के लिए the exam shall aim to evaluate the candidates for their scientific, analytical, and numerical aptitude and their general awareness over a broad range of subjects. Medium of examination shall be English. 120 marks का एग्ज़ाम होगा, दो घंटे का एग्ज़ाम होगा। और उसके बाद यहाँ पे सेक्शंस जो है बनाई गई हैं। सेक्शन ए में जो है वो बताया गया है कि बेसिक साइंस के क्वेश्चन पेपर्स होंगे will be of the objective type. This paper aims to test the aptitude of candidates in basic science. और उसके बाद the level of question papers shall be twelfth standard. यहाँ पे ये बात याद रखें, टेंथ स्टैंडर्ड नहीं होगा, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बेसिस पे जो है आपको इक्वल वेटेज मिलेगी साइंस के सब्जेक्ट्स में, जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का पेपर जो होगा वो इक्वल वेटेजेस के बेस पे होगा। और यहाँ पे थर्टी टू मार्क्स का ये बताया गया है। तो इस तरह से आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की साइंस तीनों सब्जेक्ट प्रिपेयर करने, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। उसके बाद यहाँ पे सेक्शन बी जो है वो basic numerical ability, data interpretation, profit and loss, compounding, discounting, mensuration, geometry including coordinate geometry, trigonometry and trigonometry और fundamentals of statistic including probability. तो ये भी थर्टी टू मार्क्स की दी गई है, इस तरह से प्रिपेयर करना है। सेक्शन सी के अंदर आप देख सकते हैं जनरल नॉलेज है, शैल इंक्लूड करंट जो है events and matters of everyday observation and experience. The paper will also include questions on history and geography, Indian polity, Constitution of India and general issues related to forest, wildlife, environment, biodiversity and climate change. तो ये कहीं ना कहीं आप इस तरह का syllabus JKSSB के दूसरे सिलेबसेस में भी देख चुके होंगे, यहाँ पे कोई घबराने वाली बात नहीं है। तो ये 24 मार्क्स का सिलेबस सेक्शन सी का होगा। फिर सेक्शन डी जो है वो logical reasoning and analytical ability 16 marks की होगी और section E decision making and problem solving 16 marks. तो टोटल कुल मिलाकर 120 मार्क्स का एग्जाम हो जाता है। फिर एनेक्सचर बी के अंदर सोशल फॉरेस्ट्री वर्कर की जो पोस्ट है यहाँ पे सेम बताया गया, लेकिन यहाँ पे एक बात और है, टेंथ स्टैंडर्ड का यहाँ पे जो है क्वेश्चन पेपर बनाया जाएगा, यानी कि इतना ही पूछा जाएगा। तो 120 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा, दो घंटे का एग्ज़ाम होगा। बेसिक मैथमेटिक्स 32 मार्क्स का, जिसमें आपको percentage, average, time, work and distance, ratio and proportion, problem of age, probability, LCM, HCF, mensuration होगी। 32 मार्क्स की बेसिक रीजनिंग होगी, जिसमें analogies, relationship concepts, figure odd one out, direct sense, figure series, completion and Venn diagram, number series, coding decoding. तो ये भी आप ऑलरेडी बहुत सारे एग्जाम्स में इस तरह का सिलेबस देख चुके होंगे। बेसिक इंग्लिश है as it is, article, synonyms, antonyms, preposition, verbs, reading comprehension, determiners, spellings and spellings and sentences. तो ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। थर्टी यहाँ पे आप देख सकते हैं, uh, एक सेकेंड, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 32 मार्क्स, 32 मार्क्स, 32 मार्क्स के तीन सब्जेक्ट हो गए। उसके बाद 24 मार्क्स का जनरल अवेयरनेस एंड साइंस के बारे में बोला गया, general current events, national level sports, Indian culture, Indian history, Indian geography, capital states, general science, health, hygiene and sanitation, geography of Jammu and Kashmir, culture of Jammu and Kashmir, history of Jammu and Kashmir. तो यहाँ पे ये सिलेबस दोनों जो हैं वो पब्लिश हो चुके हैं, आपके साथ मैं यहाँ पे थोड़ा डिस्कस भी कर चुका हूँ। अब बात आती है सबसे इम्पॉर्टेंट कि डिफरेंट क्या है इसमें। तो यहाँ पे मैं आप सबको बताना चाहूँगा डिफरेंट कुछ नहीं है, सिर्फ फॉर्मेट ही डिफरेंट है। जो सिलेबस पॉइंट वाइज दिया जाता है, जिस तरह से बाकी सिलेबसेस आपने देखे होंगे कि यहाँ पे पार्ट वन दिया होगा, फिर पॉइंट्स में दिया होता है, पॉइंट वन में ये है, मतलब कि टॉपिक्स के फिर सब टॉपिक बनाए होते हैं। यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, छोटे छोटे पैराज में सिलेबस जो है वो दे दिया गया है। तो क्या ये सिलेबस डिफरेंट है दूसरे सब्जेक्ट से तो या दूसरे एग्ज़ाम से या दूसरी जॉब से? तो मैं कहूँगा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आजकल मैक्सिमम जो है एग्ज़ाम्स जो हैं इसी लेवल के आते हैं। हाँ, यहाँ पे एक पॉइंट ऑफ कंसर्न है जो यहाँ पे ये बताया गया है, तो ये थोड़ा सा है डिफरेंट, बाकी तो हमें कुछ यहाँ पे ख़ास डिफरेंट नहीं लग रहा। आप भी अपना ज़रूर कमेंट ओपिनियन दें क्या आपको ये सिलेबस डिफरेंट लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे मुझे उतना सिलेबस डिफरेंट नहीं लग रहा है। सिर्फ यहाँ पे एक पॉइंट है सेक्शन ए का, जो जो यहाँ पे साइंस के बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स को थोड़ा एज देने की कोशिश होगी, क्योंकि अगर टेंथ लिखा होता तो फिर तो बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन यहाँ पे जब ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी की बात आती है तो हाँ, ये थोड़ा सा सिलेबस डिफरेंट हो सकता है सेक्शन ए, यानी कि थर्टी टू मार्क्स का। उसके अलावा यहाँ पे आपको बाकी कुछ वैसा नहीं देखने वाला, क्योंकि बाकी सारा का सारा सिलेबस जो है ये ऑलरेडी आपको जे के पी एस आई या बाकी सारे सिलेबसेस जो हैं उनमें ये कहीं ना कहीं ये टॉपिक्स मिल जाते हैं। टेंथ, ट्वेल्थ, अलेवेंथ लेवल का मैथमेटिक्स तो वैसे ही आया होता है। उसके बाद यहाँ पे इसमें भी आपको कोई वैसा सिलेबस नहीं दिख रहा जो आज तक आपने पढ़ा ही ना होगा, और बाकी यहाँ पे भी देख सकते हैं, तो कुछ वैसा डिफरेंट यहाँ पे मुझे नहीं लग रहा है जो मेरा एक्सपीरियंस कहता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये पॉइंट जो है वो थोड़ा कंसर्न वाला है। बाकी सिलेबस तो आपको इन डिटेल पढ़ना ही पड़ेगा, जब इनने यहाँ पे लिख लिया है कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की जो सब्जेक्ट्स हैं जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, उस स्टैंडर्ड का यहाँ पे पेपर आने वाला है। तो फिर बेसिक अगर आपके कंसेप्ट्स क्लियर होंगे तो I hope कि यहाँ पे दस बत्तीस मार्क्स में से भी, मैं उनकी बात कर रहा हूँ जिनका साइंस बैकग्राउंड नहीं है, दस पंद्रह मार्क्स तो वैसे भी आप लेके आ ही सकते हो। आ, मैं कहूँगा अगर आप मेहनत करो तो यहाँ पे और ज़्यादा मार्क्स ला सकते हो, लेकिन घबराने वाली बात नहीं। मेरा पॉइंट यहाँ पे फोकस करने वाला यही था कि ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का सेक्शन ए होगा, उसके अलावा बाकी सारा सिलेबस जो है वो आपके बाकी सारे एग्जाम से रिलेट करता ही है। तो आप मेहनत कीजिए, होपफुली कि आप मेहनत करें। हो, ऐसा भी हो सकता है कि साइंस बैकग्राउंड वाले स्टूडेंट क्वालिफाई ना कर पाएँ और दूसरे बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स क्वालिफाई कर लें, ऐसा भी हो सकता है। और ऐसा भी हो सकता है कि साइंस वाले ही ज़्यादा स्टूडेंट जो है वो क्वालिफाई कर जाएं और बाकी बैकग्राउंड वाले क्वालिफाई ना करें। ये अब स्पेकुलेशंस हैं, लेकिन वक्त ही बताएगा। मेहनत आप कीजिए, हार्डवर्क आप कीजिए, रेस्ट आप ऊपर वाले पर छोड़ दीजिए। और बस मैं यही कहा कहना चाहता हूँ कि ये जो डिस्कशन थी सिलेबस की, इतना लेट क्यों आया, JKSSB ने फॉरेस्टर का और सोशल फॉरेस्ट्री वर्कर का सिलेबस इतना लेट क्यों किया, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया, रिट पिटिशंस की वजह से, कोर्ट केस की वजह से, और फाइनली ये सिलेबस आपके सामने आ चुका है। आप जुट जाइए, जुड़ जाइए, मेहनत शुरू कर दीजिए। तो thank you so much once again for watching this video on Awaken Brains. इसी तरह के लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स को देखने के लिए, एजुकेशनल वीडियोस को देखने के लिए, इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। सब्सक्राइब का बटन प्रेस करना ना भूलें, बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी प्रेस कर लें। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो ज़रूर इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट में अपना ओपिनियन, अपना फीडबैक, अपना कोई भी सवाल हो पूछना ना भूलिएगा। Thank you so much and God bless you all.